दो रुपये का शैम्पू लगाकर आपके बाल इतने सिल्की और शाइनी हो जाएंगे। क्या पान मसाले के एक छोटे से पैकेट में इतना सब कुछ डाला गया होता है जितना हमें tv ads में दिखाया जाता है? और कैसे दो मिनट में तैयार होने वाली हमारी प्यारी मैगी tv ads में इतनी यमी और टेस्टी लगती है? फ्रेंड्स, ऐसी ही ads की reality जानने के लिए बने रहे इस वीडियो के साथ। दोस्तों, बियर एड में बियर को अधिक झागदार दिखाने के लिए उसमें लिक्विड सोप और शैम्पू का इस्तेमाल किया जाता है और कोल्ड ड्रिंक की ads में प्लास्टिक के आइस क्यूब का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ऐसे ads को बनाने में बहुत टाइम लगता है और पानी वाली आइस क्यूब जल्द ही मेल्ट हो जाती है और प्लास्टिक वाले आइस क्यूब के साथ ऐसी कोई परेशानी नहीं होती है और दूसरा ये ज़्यादा अट्रैक्टिव और रियल भी लगते हैं। दोस्तों, टीवी पर दिखाए जाने वाले चिप्स और फ्रेंच फ्राइज की ads को देखकर आपके मुंह में पानी आ जाता होगा, लेकिन आपको मैं इनकी reality बता दूं तो फ्राइज़ को ज़्यादा अच्छा दिखाने के लिए उन्हें इस तरह से स्टिक पर लगा देते हैं जिससे फ्राई उठी हुई दिखे और ये फ्राई भी नकली होती है। ऐसा ही चिप्स की एड में किया जाता है, क्योंकि ऐसी ads को बनाने के लिए काफ़ी मेहनत और टाइम लग जाता है, इसलिए लोग प्लास्टिक से बने चिप्स का ही इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, खाने वाले प्रोडक्ट की एड का टीवी पर दिखाया जाने वाला खाना अगर आपको खाने को दे तो आप भी यही कहेंगे,
ये तो टट्टी है।
दोस्तों, आपको क्या लगता है कि पान मसाले की एड में अजय देवगन और शाहरुख खान सचमुच विमल खाते होंगे? तो आंसर होगा नहीं। इस एड को शूट करने के लिए ये लोग ग्रीन स्क्रीन का इस्तेमाल करते हैं और एक्टर सिर्फ खाली पैकेट के साथ इसे खाने की एक्टिंग करता है और रियल लाइफ में इन पान मसाले के पैकेट में इतना सब कुछ होता ही नहीं है जितना हमें tv ads में दिखाया जाता है। फ्रेंड्स, अगर दो चार रुपये का शैम्पू यूज़ करके आपके बाल इतने चमकदार और स्ट्रेट हो जाते और दस रुपये की क्रीम लगा के अगर आप दो हफ्ते में गोरे और चेहरा चमकदार हो जाता तो ब्यूटी पार्लर्स में कब का ताला लग जाता। शैम्पू की इस एड में एक्ट्रेस के बालों को पहले स्ट्रेट किया जाता है और फिर ग्रीन स्क्रीन का यूज़ करके एक डंडे के सहारे से बालों को हिलाया जाता है। और क्रीम की एड तो और भी आसान है, इसमें तो सिर्फ मेकअप और एडिटिंग का कमाल होता है। दोस्तों, आपने मैगी जरूर बनाई और खाई होगी, लेकिन आप जितनी मर्जी कोशिश कर लो वो कभी ऐसी नहीं बनेगी जैसी tv ads में दिखाई जाती है, क्योंकि tv ads में दिखाई जाने वाली मैगी को पकाया ही नहीं जाता है और उसमें फूड कलर का भी इस्तेमाल किया जाता है और साथ ही बाउल को मैगी से भरा हुआ दिखाने के लिए उसमें एक कटोरी को उल्टा करके रखा जाता है और फिर उसके ऊपर मैगी डाली जाती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।